प्रीमियर लीग जो हमारी एक प्रीमियम सीरीज है उसका एक और मैच आपको देखने को मिलेगा शाम को सात बजे से, साढ़े सात बजे से, इनफैक्ट सात बजे टॉस हो जाता है, जो कि कोलंबो स्टार्स और जाफना किंग्स के बीच में होने वाला है। सेम उसी स्टेडियम पे जहाँ की एक मैच अभी चल रहा है, पहले के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। तो अभी तक यहाँ पे इस पिच पे क्या हुआ पहले उसको देख लेते हैं, उसके बाद आगे कैसे टीम बनानी है वो मैं आपको गाइड कर दूंगा। अभी जो यहाँ पे करंट में मैच चल रहा है, यहाँ पे चार विकेट जल्दी गिर गए थे, उसके बाद अभी तक यहाँ पे विकेट नहीं गिरा है। दो प्लेयर यहाँ पे काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, नविंदु यहाँ पे देख सकते हो, एक फर्नांडो अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और एक यहाँ पे डबरे करके प्लेयर है, वो भी एक अच्छा कर रहे हैं। पिछले मैच में भी इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। ये दोनों प्लेयर अच्छा कर रहे हैं, बट स्टार्टिंग में यहाँ पे विकेट्स गिरे थे। अब यहाँ पे इसके पहले क्या हुआ है, लास्ट मैच जो आपने देखा यहाँ पे 240 बना दिया था जाफना की टीम ने। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने भी 189 बनाया था। यहाँ पे जो पेसर्स ने विकेट लिए थे वो आठ लिए थे, स्पिनर्स ने जो विकेट लिए थे वो चार लिए थे। इस मैच में भी अच्छा स्कोर बना था 174। यहाँ पे आपने क्या देखा, आठ विकेट पेसर ने लिए थे, पाँच विकेट स्पिनर, यानी पेसर्स को और स्पिनर्स को दोनों को विकेट मिल रहे हैं। इन दोनों ही मैच में सेकंड बैटिंग करने वाली टीम हारी थी, फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम जीती थी। ये जो एक मैच हुआ था ये लो स्कोरिंग हुआ था। यहाँ भी 148 रन का पीछा करते हुए पूरा 20 ओवर ले लिया था कैंडी फॉल्कॉन्स की टीम ने। यहाँ पे स्पिनर्स ने आठ लिए थे, पेसर्स ने पाँच लिए थे, यानी तीनों मैच में एक चीज़ कॉमन है कि स्पिनर्स को मदद मिली है, पेसर्स को तो विकेट्स मिल ही जाते हैं, आप सभी को पता है। अब यहाँ पे आपको क्लियर हो गई ये बात कि पेसर्स को भी लेना है, स्पिनर्स को भी लेना है और इम्पॉर्टेंट बैट्समैन भी लेके चलने हैं, यानी ऑन एन एवरेज वाली एक टीम आपको बनाना है। दोनों टीम के अभी तक के सफ़र की बात कर ली जाए, जाफना की टीम आप सभी को पता है कि लास्ट मैच बस इन्होंने हारा था, इसके अलावा इन्होंने सारे के सारे मैचेज विन किए हैं। लास्ट मैच इन्होंने जीता था 240 जो बनाया था, उसके पहले वाला जो 148 का टारगेट मिला था कैंडी फॉल्कॉन्स को, वहाँ भी लगभग ये जीत चुके थे। बीसवें ओवर तक लेकर के गए थे जाफना के बॉलर्स ने, यानी इनके बॉलर्स भी अच्छे हैं, बैट्समैन भी अच्छे हैं, इसीलिए इन्होंने पिछले दो सीजन विन किए हैं। टोटल दो ही सीजन हुआ है इसके पहले, ये तीसरा सीजन है लंका प्रीमियर लीग का, तो अभी भी प्रबल दावेदार ये लग रही है। इनकी अगर मैं बात करूँ कोलंबो स्टार्स की, इन्होंने तीन में से एक मैच ही जीता है, दो मैच हार के आ रहे हैं, यानी यहाँ पे तगड़ी टीम लग रही है जाफना की अगर मैं दोनों में कंपैरिजन करूँ। सबसे पहले जाफना के कौन से प्लेयर आपको लेने लेके चलने हैं। गुरबाज फॉर्म में आ गए, 73 बनाया, हमारे लास्ट मैच में वाइस कैप्टन थे। आपको हमने लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो भी दिया है, जिसमें बहुत सारे लोगों ने इनको लिया ही नहीं था, हमने इनको वाइस कैप्टन बनाया था। इनको आपको लेकर के चलना है अपनी टीम में। अब इसका फर्नांडो बहुत अच्छी फॉर्म में है, 54 भी बनाया था लास्ट मैच में।
इसके बाद वन डाउन बैटिंग करने आ रहे हैं सदीरा समरा विक्रमा, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। एंड नंबर चार पे इनफैक्ट आ रहे हैं, अड़तीस और बासठ की दो अच्छी इनिंग के लिए इनको आप ले सकते हो, लेकिन बैटिंग नीचे आती है। धनंजय डिसिल्वा ने एक काफ़ी आश्चर्यजनक बात हुई कि अभी तक इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई थी ज़्यादा, दो मैच में कराई थी, एक एक ओवर दो दो ओवर फेंका था, बट लास्ट मैच में इन्होंने चार ओवर बॉलिंग करके एक विकेट लिया। वन डाउन बैटिंग करने आते हैं तो अब इनका रोल थोड़ा सा बढ़ गया है, इसलिए हम इनको अपनी टीम में लेंगे। शोएब मलिक ने काफ़ी शानदार बैटिंग की थी, थर्टी टू काफ़ी तेज़ बनाए थे, काफ़ी अच्छे टच में दिख रहे थे, तो इनको आपको लेना चाहिए अपनी टीम में बैटिंग सेक्शन में। थिसारा परेरा बॉलिंग एक ओवर करा रहे हैं, कभी दो ओवर करा रहे हैं, विकेट नहीं मिल रहा है, और बैटिंग ये शोएब मलिक से नीचे आ रहे हैं, कुछ खास अभी तक किया नहीं, इसलिए हम इनको इग्नोर करेंगे, अपनी टीम में नहीं लेंगे। अब यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में बी फर्नांडो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, दो मैच खेला है, सात विकेट इन्होंने लिया है, तीन विकेट पहले मैच में, बीच में दो मैच इंजरी की वजह से नहीं खेले थे, फिर चार विकेट लिया लास्ट मैच में। हमने इनको अपनी टीम में लिया था, मैक्सिमम लोगों ने नहीं लिया था। थिक्साना ने लास्ट मैच में विकेट नहीं लिया, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब यहाँ पे जैसे वेलांगे आपको दिख रहा है, इनका कंफर्म नहीं है बॉलिंग करने का, वैसे ये राइट हैंडर के अगेंस्ट करते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिनर है, तो सामने वाले टीम में राइट हैंडर्स हैं, तो इस मैच में ये बॉलिंग कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। एंड यहाँ पे इसके पहले एक और प्लेयर थे जो खेल रहे थे, अगर ये खेलते हैं लेग स्पिनर है, तो इन्होंने भी काफ़ी विकेट्स लिए हैं, अगर आपको लेना है तो इनको ट्राई कर सकते हो अगर खेलते हैं तो। अदरवाइज वेलांगे को अभी फ़िलहाल हम नहीं लेंगे, बॉलिंग का कोई भरोसा नहीं है, लेकिन बॉलिंग करेंगे इस पिच पे इन्होंने तीन विकेट लिया था, आप ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे आपको दिखाई देंगे ये, इन्होंने दो विकेट लिया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। बट फ़िलहाल के लिए ये जो छः प्लेयर है आपके लिए मस्ट पिक है। एक प्लेयर मैंने आपको बताया सदीरा समरा विक्रमा को भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे डिकवेला काफ़ी अच्छी फॉर्म में दिख रहे हैं, sixty two, fifty two run, fifty eight run की दो अच्छी इनिंग खेली है। यहाँ ओपनिंग करने आ रहे हैं एंजेलो मैथ्यूज, बट कुछ खास नहीं कर पा रहे, बॉलिंग भी करा रहे हैं, विकेट भी नहीं मिल रहा है, तीनों मैच में इन्होंने बॉलिंग कराई है, तो इसलिए फ़िलहाल के लिए हम इनको अपनी टीम में नहीं लेंगे। यहाँ पर सी एस लंका ज़्यादा बेटर प्लेयर है, बट अभी तक कुछ खास कर नहीं पाए, पार्ट टाइम इन्होंने ये बॉलिंग कराई है दो मैच में, विकेट इनको नहीं मिला है। आप इनको ट्राई कर सकते हो, या तो फिर आप रवि बोपारा को ले सकते हो, ये भी विकेट लिया था इन्होंने लास्ट मैच में, फोर्टी सिक्स रन बनाया था, अच्छी फॉर्म में दिख रहे हैं, तो ये आपकी टीम में होने चाहिए। चंडीमल काफ़ी नीचे आ रहे हैं, वैसे तो लंका प्रीमियर लीग में काफ़ी नाम कमाया है इन्होंने, पहले one down two down batting करने आते थे, अब नंबर सात पे आ रहे हैं, तो इनको लेने का कोई मतलब नहीं है। उनतीस सौ सोलह के लास्ट के दो मैच में अच्छी इनिंग खेली है, विकेट कीपिंग भी नहीं कर रहे हैं, विकेट कीपिंग डिकवेला करेंगे, इसलिए भी इनको लेने का कोई मतलब अभी फ़िलहाल नहीं बनता है। अब यहाँ पे कुछ और प्लेयर हैं जो कि आपकी टीम में होने चाहिए, जैसे कि यहाँ से डोमिनिक ड्रैक्स हैं, लगातार विकेट सिंह को मिल रहा है। लास्ट मैच में एक, उसके पहले दो, पहले मैच में नहीं मिला था। इसके अलावा यहाँ पे सुरंगा लखमल का एक आपके पास ऑप्शन है और नवीनुल हक का है। नवीनुल हक ज़्यादा बेटर है, इनको तो आपको लेना ही लेना है। प्लस यहाँ पे स्पिनर को मदद कर रही है तो जे वेंडर से आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। लास्ट मैच में भी इन्होंने दो विकेट लिया था। यहाँ पे एक प्लेयर आपको डिसाइड करना है, जे वेंडरसे को लेना है, सुरंगा लखमल को लेना है, वेलांगे को लेना है, या तो फिर यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन में आपको एक और प्लेयर है, मैं इस, मैंने इनके बारे में अभी तक नहीं बताया, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, करीम जनत, जो कि अफ़गानिस्तान के शानदार बॉलर है। और करीम जनत की अगर मैं बात करूँ तो ये बैटिंग सेक्शन में ओपनिंग करने आ, मतलब वो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन के तौर पे आते हैं। लास्ट मैच में वन डाउन आए थे। अबू धाबी टी टेन में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने किया था। लास्ट मैच में इनको विकेट नहीं मिला, उसके पहले दो विकेट लिया था। तो मेरे अकॉर्डिंग इनको तो लेना ही चाहिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने में कैपेबल है, तो इनको आपको लेना चाहिए। एंड यहाँ पे और कोई चेंज करने की गुंजाइश नहीं दिख रही है। पिच पे स्पिनर्स को मदद करेगी तो वेंडरसे को आप ट्राई कर सकते हो, आपकी इच्छा, आप किसी एक विकेट कीपर जो आपको लगता है फ्लॉप होगा उनकी जगह पे ले सकते हो। फिलहाल के लिए धनंजय डिसिल्वा, करीम जनत दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आप इनको नहीं हटा सकते हो। और तीन मिनिमम बैट्समैन तो आपको लेना ही है, तो इनमें से भी कोई को हटाने की गुंजाइश नहीं है। तो इस तरीके से टीम बन के तैयार हुई है। क्या क्या हमने आपको बताया कि इस प्लेयर की जगह पे आप दूसरे प्लेयर ले सकते हो, जैसे कि यहाँ पे रवि बोपारा के ऊपर भी कुछ बैट्समैन आते हैं, एंजेलो मैथ्यूज़ आते हैं, असलांका आते हैं, ट्राई कर सकते हो। एंड इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन में मैंने आपको कुछ ऑप्शंस दिए हैं, वेंडर से खास करके ऑप्शन दिया, वो सभी आप कंसिडर कर सकते हो। उनको लेने के लिए इन दोनों में से किसी एक को आपको हटाना होगा जो आपको लगता है फ्लॉप है। एक और ऑप्शन मैंने दिया कि एक बॉलर को हटा करके आप यहाँ पे सदीरा समरा विक्रमा को ले सकते हो। वो बॉलर कौन से होंगे जो आपको लगता है कि आज फ्लॉप होंगे, जैसे लास्ट मैच में थिक्साना फ्लॉप हो गए थे, बट ये हटाने वाले प्लेयर नहीं है। स्मॉल लीग में आप इनको नहीं हटा सकते हो, आपके लिए हमेशा ये इंपॉर्टेंट ही रहेंगे। पेड मेंबरशिप की बात की जाए, हमारा एकमात्र नंबर यही है nine one four zero two double three four seven four. कल से बिग बैश लीग स्टार्ट हो रहा है, मैक्सिमम लोगों ने पैकेज अपग्रेड करवा लिया है, ज़्यादा स्पॉट बचे नहीं, स्पॉट तो बिल्कुल ही नहीं बचे, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को हम दे रहे हैं ताकि उनको सीरीज के पहले तक तो मौका देना ही पड़ेगा। एंड हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, विनिंग भी उसी के अकॉर्डिंग होती है, एक मैच दो मैच तीन मैच की टीम हम नहीं देते, पूरी सीरीज का पैकेज हमारे पास अवेलेबल है। अगर आपका बजट है तो कॉन्टैक्ट करिए, नहीं तो फिर आप वीडियो देख करके टीम बनाइए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट संतोष संगोरी साइनिंग आउट, बाय बाय।